हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को कक्षा दस के एक इम्पोर्टेंट सवाल को कराने वाले हैं, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज ये प्रश्न पूछा जाएगा। तो इस प्रश्न को आपको हल करने का तरीका बताएंगे। ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में चार से छः नंबर का प्रश्न आता है। तो इस प्रश्न को देखिए किस प्रकार से आप बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न को हल करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आपके सामने सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है जो 2025 के बोर्ड परीक्षा में 100 परसेंटेज आएगा। अब देखिए आपके सवाल सामने सवाल क्या है कि दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए इस प्रकार के सवाल को आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे हल करेंगे। पहले नंबर पर तो यहाँ पे लिखिएगा हल। ठीक, हल लिखने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है। यहाँ पे कहा है कि दो अंक, दो अंक मतलब आपके सामने एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम छत्तीस लिख दिए तो ये होगा आपका इकाई का स्थान और ये होगा आपका दहाई का स्थान, होता है ना। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे आप दहाई का अंक और इकाई का अंक आपको मानना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे माना दहाई का अंक क्या होगा आपका, दहाई का अंक यक्स मान लीजिए, क्या मानेंगे यक्स, और इकाई का स्थान क्या मानेंगे आप, इकाई का अंक वाई मान लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए आपका संख्या क्या होगा, तो आपको देखिए यहाँ पे संख्या देखिए क्या हो सकता है, संख्या संख्या होगा, देखिए जैसे आपका छत्तीस है, छत्तीस को हम विस्तार रूप में लिखें तो आपको विस्तार रूप पता होगा, इसको लिख सकते हैं तीन गुणे दस और प्लस छः लिख सकते हैं। इसको हल करेंगे तो फिर छत्तीस आ जाएगा ना। तो देखिए इसको विस्तार रूप में इस तरह लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखिए आपका दस है तो यहाँ पे दस लिखिए और दहाई के स्थान पे आती है ना, तो यहाँ दहाई का अंक क्या माने यक्स, तो यहाँ यक्स कर लीजिए, बीच में प्लस का चिन्ह है तो प्लस बना लीजिएगा। इकाई का स्थान पे छः है तो यहाँ पे इकाई का अंक क्या माने वाई, तो ये बन गया आपका संख्या। इस तरह बीज गणित में आपको मानना पड़ेगा, समझ में आ गया ना। आपको संख्या जब मानना रहेगा तो संख्या किस तरह मानेंगे, दस एक्स प्लस वाई मानिएगा, समझ में आ गया होगा। अब देखिए कह रहा है एवं उसके अंकों को पलटने पर, यदि इसके अंक को पलट दिया जाए, कहने का मतलब है कि इकाई के स्थान को दहाई का अंक बना दिया जाए और दहाई के अंक को इकाई का स्थान बना दिया जाए, अर्थात यक्स के जगह पे वाई, वाई के जगह पे यक्स कर लिया जाए। यहाँ पे देखिए आप क्या लिखेंगे, अंकों को पलटने पर बनी संख्या, अंकों को पलटने पर, पलटने पर बनी नई संख्या, नई संख्या।
आपकी नई संख्या क्या बनेगा? तो देखिए दस तो अपने स्थान पर रहेगा। अब क्या करना है, यक्स की जगह पे वाई कर लीजिए, वाई हो जाएगा और यक्स इधर कर लीजिए, तो ये नई संख्या आपका बन गया। अब यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नानुसार। देखिए कैसे हल करना है, पहले लिखिएगा प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। जब प्रश्नानुसार लिखेंगे तो देखिए अब सवाल को पढ़िए, देखिए प्रश्न आपका बनता कैसे है। लिखा है कि दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग दिया है। यानी जो आपकी पहली संख्या है और उसके अंक को पलटने पर बनी संख्या दोनों का योग कितना दे दिया है, छाछठ। तो यहाँ पे देखिए आपका संख्या कितना है, दस एक्स प्लस वाई है, और अंकों को पलटने पर बनी नई संख्या कितना है, दस वाई प्लस एक्स। इन दोनों को जोड़ दीजिए, प्लस दस वाई प्लस एक्स कर लीजिए, और बराबर सवाल में कितना दिया है, छाछठ दिया है, तो बराबर कितना हो जाएगा, छाछठ कर लीजिए। अब इसी को हल कीजिए, देखिए कैसे हल होगा। दस एक्स को यक्स को यक्स के साथ में करेंगे तो ग्यारह एक्स हो जाएगा, प्लस वाई को दस वाई के साथ में जोड़ेंगे तो ग्यारह वाई हो जाएगा बराबर छाछठ। इन दोनों में देखिए ग्यारह कामन है तो ग्यारह कामन ले लीजिए, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, यक्स प्लस वाई हो जाएगा, यहाँ पे छाछठ हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, यक्स प्लस वाई बराबर छाछठ और ग्यारह को पक्षांतर करेंगे बटा में ग्यारह हो जाएगा, तो यक्स प्लस वाई बराबर कितना होगा, ग्यारह का छाछठ में भाग देंगे छः हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह आपको क्या हो, ये समीकरण नंबर आपका एक बन गया। ये समीकरण नंबर कौन सा, एक है। अब देखिए सवाल को फिर पुनः पढ़िए। अब देखिए यहाँ तक तो एक समीकरण बन गया, अब फुल स्टॉप दिया है। अब आगे पढ़िए, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो, संख्या के अंकों का अंतर, अंकों का अंतर मतलब होता है कि ये अंक माने ये अंक माने, तो यक्स इन दोनों का अंतर करेंगे, यक्स में से वाई घटाएंगे तो किसके बराबर होगा, दो के बराबर होगा। यहाँ लिखिएगा पुनः प्रश्नानुसार। अब आपको क्या करना है, यहाँ लिखना है पुनः प्रश्नानुसार, लिखिएगा पुनः प्रश्नानुसार। जब पुनः प्रश्नानुसार लिखेंगे तो आप देखिए क्या बनेगा, यदि दहाई के अंक में से इकाई के अंक घटाते तो इसका अंतर कितना है, दो है, समीकरण नंबर दो कर लीजिए। अब केवल समीकरण एक और दो को आपको हल करना है, समीकरण एक और दो को एक जगह लिख लीजिए। चलिए लिखते हैं, यक्स प्लस वाई बराबर छः, समीकरण एक था ये वाला, और एक्स माइनस वाई बराबर दो आया, ये समीकरण नंबर कौन सा है, दो है। अब इसको चलिए हल करते हैं। देखिए कैसे हल करेंगे, विलोपन विधि का यूज करेंगे। अब यहाँ लिखेंगे जोड़ने पर, क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। जब जोड़ने पर लिखेंगे तो यक्स यक्स जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, दो यक्स, और वाई में से वाई गया जीरो हो जाएगा। ये छः दो कितना होगा, आठ होगा। यक्स का मान ज्ञात करना, दो को पक्षांतर कर लीजिए आठ और बटा के कितना हो जाएगा, दो, दो से कटेगा चार बार में, यानी यहाँ पे यक्स का मान कितना आपका आएगा, यक्स का मान यहाँ पे आ जाएगा आपका चार। यहाँ यक्स का मान आपको कितना मिला, चार मिला।
चलिए ठीक है, यक्स का मान मिल गया। अब आपको y का मान ज्ञात करना है, तो इस यक्स का मान समीकरण एक चाहे दो में रख लीजिए, चाहे जिसमें रख लीजिए। चलिए यहाँ पे रखते हैं, देखिए कैसे रखते हैं। यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक में यक्स बराबर चार रखने पर, रखने पर। चलिए लिख लिए, समीकरण एक ही है ना, यक्स प्लस वाई बराबर छः, तो पहले इस समीकरण को लिखिएगा, यक्स प्लस वाई बराबर छः, ये समीकरण आपका एक है। यक्स की जगह कितना रखना है, चार, और प्लस वाई बराबर छः, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, छः माइनस चार, वाई बराबर कितना होगा, छः में चार जाएगा दो, वाई का मान आपको पता चल गया कितना है, दो। यक्स का मान पता चल गया, वाई का मान। अब देखिए सवाल में आपसे कहा क्या है, पहले सवाल एक बार देख लीजिए। देखिए यहाँ तक हल हो गया। अब कह रहे हैं संख्या ज्ञात कीजिए। अब संख्या कितना माने, दस एक्स प्लस वाई माने हैं, तो आप संख्या चलिए ज्ञात कर लेते हैं। देखिए संख्या कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे लिखेंगे संख्या, और संख्या कितना माने आप हैं, दस एक्स प्लस वाई माने हैं। अब यहाँ पे एक्स वाई का मान रख के हल कर लीजिए, बराबर दस गुणे एक्स की जगह पे चार, वाई के जगह पे दो, देखिए गुणा करेंगे चालीस और प्लस दो हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा आपका बयालीस, और यही क्या हो जाएगा आपका बयालीस आंसर हो जाएगा। यही क्या होगा आंसर। तो जिस प्रकार से बताए हैं इस प्रकार से आप सवाल को हल कर लीजिए। ये हंड्रेड परसेंटेज बोर्ड, बोर्ड के एग्जाम में हर साल सवाल पूछता है फ्रेंड्स संख्या से संबंधित। तो आपको देखिए एकदम सिंपल तरीका से सिखाएं, इसी तरह आप एक दो क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लीजिए, आप हंड्रेड परसेंटेज आप बोर्ड के एग्जाम में अच्छे नंबरों से पास होंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।